हेलो फ्रेंड्स, रुकिए तो ज़रा, अगली वीडियो पे मत जाइए। आपका मेरे चैनल official knitting 01 में स्वागत है। आज मैं आप आपके लिए ऊन kanha ji के लिए सुंदर ड्रेस बनाने जा रही हूँ, winter dress. जो मेरे फ्रेंड्स घर में रहते हैं उनके पास kanha ji तो होंगे ही, और उनके लिए winter dress वो अगर घर में ही अपने हाथों से बनाना चाहते हैं तो उनको मैं स्टेप बाय स्टेप आज सिखाना बताऊंगी। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। घर में पड़ी कोई भी आप ऊन ले सकते हैं, छोटे kanha ji की है ये। प्यार से बनाइए अपने kanha ji के लिए और उनको पहनाइए winter dress. kanha ji को बहुत ही सुंदर लगेगी। देखिए चेन स्टार्ट करेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ये ग्यारह, ग्यारह चेन ले ली। अगर थोड़ी बड़ी करना चाहते हो ladoo gopal के लिए थोड़ी ज़्यादा कर सकते हो। ग्यारह पहले की थी, बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ये देखिए सोलह चेन हो गई। अब जहाँ से हमने स्टार्ट किया वहीं को, वहीं पे क्रोशिया एंटर करेंगे। देखिए वहीं पे धागा खींच लिया, फिर तीन चेन, जे ये जो आपको हर एक चेन दिख रही होगी, हर चेन में सिंगल सिंगल डबल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए ऐसे ये गला स्टार्ट हो गया kanha ji का। ये देखिए तीन चार पाँच छः सात आठ, पूरी चेन कंप्लीट कर लेंगे। आठ, पूरी चेन कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी रो मैंने कंप्लीट कर दी है।
अब स्लिप स्टिच लेके इसको बंद कर देंगे। ये देखिए बंद कर दिया। अब इसको काउंट कर लेंगे कितने किए थे हमने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सतारह, सतारह हैं ये, सतारह फ्रेंड्स ये। अब हम दूसरा थ्रेड यूज़ करेंगे इसमें। सिक्सटीन है, सॉरी सेवनटीन नहीं है, सिक्सटीन है। सिक्सटीन का हम हाफ कर लेंगे, एट एट दोनों साइड आ जाएंगी, जैसे कॉर्नर बनेगी ना, एट साइड एट एट दोनों साइड आ जाएंगी। ये एक हो गया, इसी में से डबल बार डबल क्रोशिया, एक को छोड़ के अगले पे डबल क्रोशिया, फिर एक को छोड़ेंगे अगले पे, फिर डबल क्रोशिया, फिर एक को छोड़ के अगले पे हम कॉर्नर बनाएंगे। इसमें हम तीन बार करेंगे, एक दो बार, दूसरी बार तीन, दो चेन, सिंपल दो चेन, फिर इसी में से ही फिर चौथी बार तीन चेन, तीन डबल क्रोशिया फिर करेंगे, दो, ये हो गया तीन। देखिए ये कॉर्नर बन गया, एक दो तीन, फिर एक छोड़ के अगले पे एक दो डबल क्रोशिया, फिर एक छोड़ के अगले पे डबल क्रोशिया, एक छोड़ के अगले पे डबल क्रोशिया। थोड़ी सी ऊन है अगर घर में, उसके साथ भी kanha ji का ड्रेस बन जाएगा। यहाँ इस साइड थे एक दो तीन थे, एक दो तीन कंप्लीट हो गए, एक एक छोड़ के अगले पे, एक छोड़ के यहाँ पे कॉर्नर आएगी हमारी।
एक छोड़ के यहाँ पे फिर कॉर्नर आ जाएगी। एक, दो, तीन, दो चेन, फिर उसी में से एंटर करेंगे। एक, दो और ये तीन, फिर कॉर्नर बन गई। यहाँ पे कॉर्नर बनी और यहाँ पे कॉर्नर बन गई। एक, एक छोड़ के दो, चार इस साइड किए, एक दो तीन और चार, और चार इस साइड, एक दो तीन और चार। स्लिप स्टिच लेके इस रो को हम बंद कर देंगे। देखिए अब हम वाइट धागा यूज़ करेंगे। देखिए तीन चेन, उसी में से ही वाइट धागे को फिर एक बार डबल क्रोशिया। अब हर एक में पहले डबल क्रोशिया कर लेंगे यहाँ तक। देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक कर लिया। अब कॉर्नर में फिर वैसे सेम स्टिच, सेम स्टेप तीन बार, एक दो तीन, दो चेन, उसी में से एक दो तीन, ये पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स वाइट की पूरी रो मैंने कंप्लीट कर दी है। अब पिंक धागा लगाया, इस पर भी सेम वैसे ही करेंगे पूरी रो में, फिर वाइट का करेंगे। लास्ट जब फिनिशिंग करेंगे तो वो पिंक की करेंगे। फिर मैं फ्रेंड्स आपको बना के बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने कंप्लीट कर दिया है। देखिए white pink white pink white और फिनिशिंग मैंने पिंक के साथ की है। ये तीन से चार नंबर के लड्डू गोपाल जी को आराम से आ जाएगा ये पंचू। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अगर बड़े के पोंचू, गर्ल्स पोंचू की आप वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल में knitting official knitting 01 में फुल वीडियोस की देख सकते हो। सो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन क्लिक कर दीजिए ताकि मैं अगली जो नई वीडियो बनाऊं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। So thank you friends.